ठंड इतनी थी कि घर से बाहर निकलना मुश्किल हो जा रहा था और बच्चे स्कूल जाने से डर रहे थे लेकिन उनके डर की वज़ा सिर्फ ठंड नहीं थी वो बच्चे क्लास टीचर सीमा मैडम के खौफ में थे एक दिन पहले स्कूल में कुछ ये हुआ था सभी ने होमवक किया की नहीं? हाँ मैडम किया है ठीक है मैं एक एक करके चेक करूँगी और गलती होने पर मैं सजा दूँगी ये सीमा मैडम की दूसरी कलास थी सीमा मैडम ने एक दिन पहले ही स्कूल में नया नया जोइन किया था सभी बच्चों ने सोचा था कि सीमा मैडम बागी ठीचरों की तरह अच्छी ही होगी लेकिन सीमा मैडम ने जब होमवक चेक करना शुरू किया तब सभी को उनकी असलियत के बारे में पता चला राजू, मोती, चुटकी और मीना तुम लोगों को सजा मिलेगी लेकिन क्यों मैडम क्योंकि होमवक में गलती है तुम चारों यहां लाइन लगा कर खड़े हो जाओ चारों लाइन में खड़े हो गए उन्होंने सोचा कि सीमा मैडम ज़ाद से ज़ाद मुर्गा बनाएंगी या तो दो थापर मारेंगी लेकिन सीमा मैडम के दिमाग में तो कुछ और चल रहा था बाहर बरफ गिर रही थी सीमा मैडम बाहर से बरफ लाई और चारों के स्वेटर के अंदर खुसा दिया इतनी कपकपाती थंड में स्वेटर के अंदर बरफ जाने से चारों के चारों जोर-जोर से चिलाने लगे आह आह बहुत ठंदा है मैडम बरफ निकाल लीचे मैडम हम से और गलती नहीं होगी लेकिन सीमा मैडम ने हसते हुबे कहा बरफ तो मैंने ही निकालूंगी और कोई नहीं निकालेगा ये सजा याद रहनी चाहिए तब जाकर तुम लोग सुधरोगे और हाँ ये बात अगर घर पर किसी को बताई तो और जादा सजा मिलेगी सारे बच्चे बहुत डर गए राजू चुटकी, मूती और मेना चारो ठंड से कामते हुए अपनी अपनी जगा पर बैठ गए क्लास खत्म होने के बाद सीमा मैडम बाहर चली गए, तब बाकी बच्चों ने चारों के स्वेटर से बरफ निकाल दिया, उनको थोड़ी सी राहत मिली, लेकिन तभी सीमा मैडम वापस आ गए, किसने निकाला बरफ, किसने किया, किसी ने उत्तर नहीं दिया, मेरे मना करने के बावचूत, तुम लोगों ने स्वेटर से बरफ निकाला, तुम सब सजा के ही लायक हो, सब को सजा मिलेगी, ये बूलकर सीमा मैडम ने सभी के स्वेटर में बरफ खुसा दिया, और शाम तक घर लोटते-लोटते, सभी को जुखाम हो गया, राजू की मा सुनीता कहने लग और हाँ, ये बात अगर घर पर किसी को बताई तो और ज़्यादा सजा मिलेगी, ये सोचकर राजू डर गया और उसने अपनी मा से कहा, मा, वो बाहर बहुत ठंड है न, उपर से बरफ बारी भी हो रही है, इसलिए ठंड लग गयी है, मैं कल स्कूल नहीं जाओंगा, नहीं जाएगा, लेकिन क्यों बेटा, थोड़ा सा जुखाम ही तो है, नहीं मा, जुखाम ठीक होने के बाद ही स्कूल जाओंगा, नहीं बेटा एक्जाम सर पर है अभी स्कूल जाना ही होगा सुनीता ने राजू की बात नहीं मानी उसने सोचा कि राजू छोटा है इसलिए बहाना बना रहा है अगले दिन राजू स्कूल गया बाकी बच्चे भी स्कूल आ गए वो सभी सीमा मैडम के खौफ में थे आज भी सीमा मैडम आएंगे और हमसे कुछ ना कुछ करवाएंगे मुझे तो बहुत डर लग रहा है पता नहीं आज क्या होगा कुछ दिर बात सीमा मैडम क्लास के अंदर आई और कहा बच्चो आज पढ़ाने का मूड नहीं है आज मैं आराम करूंगी राजू चुटकी यहाँ आओ और मेरे पैर दबा दो सीमा मैडम कुर्सी पर बैट गई राजू और चुटकी पैर दबाने लग गए अरे अच्छे से दबाओ ताकत नहीं है क्या मुझे जोर की भूक लगी है तुम लोग टिफिन लाए हो ना हाँ मैडम लाए है हाँ तो एक एक करके मेरे सामने टिफिन ले आओ जिसका खाना मुझे अच्छा नहीं लगेगा उसे सजा मिलेगी ये सुनकर डर के मारे सभी बच्चों के हाथ पैर ठंडे पड़ गए बच्चों ने अपना अपना टिफिन लेकर लाइन बना लिया लाइन में सबसे आगे टीना थी उसने सीमा मैडम को टिफिन खोल कर दिया उसमें पूरी सबजी और गाजर का हलवा था अरे वा पूरी सबजी और गाजर का हलवा बहुत बढ़िया खा कर देखती हूँ सीमा मैडम ने पूरी सबजी और गाजर का हलवा खाया और फिर रुंगलियां चाटने लग गए बहुत स्वादिश था खाना टीना तुम बैठ सकती हो उफ आज तो बाल बाल बच गई उसके बाद मीना टिफिल लेकर आई उसकी मा ने पोहा बना कर दिया था टिफिल खोलते ही सीमा मैडम ने मूँ बना लिया अरे ची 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 सारा मूट खराब कर दिया पोहा कौन खाता है यार पोहा क्यो लाई है मीना डर-डर कर बोलने लगी मुझे, मुझे पुहा पसंद है मैडम इसी लेमा ने बना कर दिया है पुहा कितना सूखा होता है पुहा नदी में फेग दो तो نदी का पानी ही सूख जाएगा मीना मन ही मन सोचने लगी हाई, आज तो मर गई मैडम को पहाँ पसंद नहीं है मीना तुने मेरा मूट खराब किया है मैं तुझे सजा दूगी मीना ने तुरंट रोते हुए सीमा मैडम के पैर पकड़ लिये मुझे बाफ कर दीजे मैडम मुझसे गलती हो गई कल से मैं पूरी हलवा ही लाओगी मीना ने वही किया मीना अपने हाथों से एक बड़ा सा बरफ का टुकड़ उठा कर अंदर ले आई उसने सोचा यही उसकी पनिश्मेंट थी लेकिन सीमा मैडम इतनी आसानी से छोड़ने वाली थोड़ी थी उन्होंने कहा मीना अब अपना जूता उतार और उस बरफ के टुकड़े पर खड़ी हो जा क्या मैडम मैडम प्लीज माफ करतीजे न मुझे मुझसे गलती हो गई प्लीज मैडम लेकिन सीमा मैडम पर रोने दोने का असर नहीं होता था उन्होंने मीना को नंगे पैर उस बरफ के टुकड़े पर खड़ा करके ही दम लिया और उसके बाद एक के बाद एक बच्चों की टिफिन खोलती गई और एक के बच्चों को सजा मिलती गई अंत में सीमा मैडम ने चुटकी और राजु का खाना भी खाया लेकिन खाना पसंद ना आने पर उन्होंने उन्दोरों को भी बरफ के टुकड़े पर नंगे पैर खड़ा कर दिया और फिर डंडे से सभी को मारने लगी गंदा खाना लापते है उसकूल में तुम्हें शरम नहीं आती इतनी ठंड में नंगे पैर बरफ पर खड़ा होना ही बहुत बड़ी बात है उपर से उन्हें मार भी पढ़ रही थी बेचारे बच्चे ये कैसे सहपाते मीना बेहोश हो गई और गिर पड़ी उसे घर भेज दिया गया उसके माता पिता ने भी सोचा कि जादा ठंड की वज़ा से हुआ ऐसा लेकिन मीना भी अपनी माता पिता से सच कहने में डर रही थी वो भी सच नहीं बोल पाई इसलिए सीमा मैडम को और जादा छूट मिल गई वो हर रोज बच्चों पर अत्याचार करने लगी कभी वो बच्चों पर ठंडा पानी चुड़कने लगी तो कभी ठंड में क्लास का पंखा चलाने लगी इससे सभी बच्चे परिशान हो गए एक महिना ऐसे ही बेद गया स्कूल प्रिंसिपल को कुछ भी पता नहीं चला और एक महिने से ये सब सहते सहते बच्चे परिशान हो गए हमें कुछ करना होगा ये सब कब तक चलता रहेगा लेकिन हम क्या करेंगे राजू मैडम बहुत शातिर है हम बाहर कुछ भी बोलेंगे तो कौन हम पर यकीन करेगा हाँ ममी पापा सोचेंगे कि हम स्कूल ना जाने का बहाना बना रहे हैं हाँ ये सही कहा हमें दिमाग लगाना होगा राजू घर चला गया और उसी दिन विदेश से उसके चाचा लोटा उन्होंने राजू को एक पैन दिया ये क्या चाचा आप विदेश से मेरे लिए केवले पैन लाए हो हाँ हाँ ये ऐसा वैसा पैन नहीं है राजू बेटा ये देख इसमें कैमरा है लिखने के साथ साथ सब कुछ इसमें रिकॉर्ड भी होगा ये सुनते ही राजू की दिमाग की घंटी बचने लगी अगले दिन वो पैन लेकर सुझी चला दे और अपनी जेब में पैन को रख दिया पैन का उपरी हिस्सा बाहर निकला हुआ था और उसी हिस्से में कैमरा लगा हुआ था आज भी रोज की तरह सीमा मैडम सबको डाटने बाढने लगी और अंत में वो रोज की तरह सबको सजा देने पर उतर आई उन्होंने आज तो हदी पार कर दिया उन्होंने सभी बच्चों को बाहर बरफ में निकाल दिया और बरफ पर सुला दिया कुछ देर बाद क्लास में लोटने के बाद सभी बच्चे खासने चीखने लगे और दस बार बच्चे बेहोश हो गए प्रिंसिपल दोड कर आए और उन्हें अस्पताल में भरती किया गया सभी बच्चों के पैरंस अस्पताल चले आए लेकिन यो सब हुआ कैसे हाँ हाँ सभी एक साथ बिमार कैसे पढ़ गए सीमा मैडम पासी में खड़े होकर हस रही थी तबी राजू ने कहा ये सब सीमा मैडम की वजहे से हुआ है क्या? मेरी वज़ह से? क्या बोल रहे हो तुम राजू? मैं तुम लोग उसे कितना प्यार करती हूँ जोट सब कुछ जोट ये देखिए राजु ने पैन निकाला और उसे फोन से कनेक्ट करके सभी को सब कुछ दिखाया सीमा मैडम की हालत खराब हो गई इतनी ठंड में भी वो पसीने पसीने होने लगी और पैरेंट्स सीमा मैडम पर बहुत गुस्सा हो गए उन्हें उल्टा सीधा कहने के बाद पुलिस को बुलाए गया और उन्हें जेल में भेज दिया था डॉक्टर ने सीमा का चेक अप करने के बाद कहा कि उन्हें एक मैंटल डिसॉर्डर है बच्चों पर टॉर्चर करके उन्हें सुकून मिरता है कोर्ट ने उन्हें 20 साल की सजा दी और ये भी घोशित कर दिया कि 20 साल बाद भी उन्हें कभी भी कोई भी स्कूल नौकरी नहीं दे सकता ऐसे ही राजु की होश्यारी से बहुत सारे बच्चों की जान बच गई और सीमा जेल में सरने लगी अदिती नौवी क्लास में पढ़ती थी, वो काफी मोटी थी, उसे मूली के पराठे बहुत पसंद थे मूली के पराठे खाखा कर वो और भी जादा मोटी हो गई थी उसके मूली के पराटे खाने की आदत से सब परिशान थे अधिती बेटा जल्दी से नाश्टा कर लो स्कूल की बस आती ही होगी मा आपने नाश्टे में क्या बनाए है आज तो मैंने आलू के पराटे बनाए है मा आपको पता है ना कि मुझे मूली के पराठे कितने पसंद है आप मूली के पराठे क्यों नहीं बनाती मैं स्कूल तब ही जाओंगी जब मुझे मूली के पराठे खाने को मिलेंगे अधिती बेटा अभी तो गर्मियों का मौसम है मूली का सीजन तो ठंड में आता है ठंड का मौसम आने दे तुझे मूली के पराठे बना कर खिलाओंगी प्रॉमिस? प्रॉमिस बेटा अधिती उस दिन आलू के पराठे खा कर और वही लंच में लेकर स्कूल चरी जाती है लेकिन उस दिन से वो ठंड के आने का इंतजार करने लगती है अधिती जल्दी से अक्टूबर के खत्म होने का इंतजार करने लगती है नवंबर से ठंड शुरू हो जाएगी तब बाजार में मुली आ जाएगी और मम्मी मुझे मुली के पराठे बना कर खिलाएगी अधिती दिन गिन रही थी कुछ दिनों के बाद अक्टूबर का महीना खत्म हो गया और नवंबर का महीना शुरू हो गया था अधिती एक दिन स्कूल बस से घर लोट रही थी तभी उसने घर के पास देखा कि सब्जी वाला ठेले पर मूली बेच रहा था उस दिन घर जाकर उसने अपनी मा से कहा मा बाहर सब्जी वाला ठेले पर मूली बेच रहा है चलो ना मूली खरीद लो प्रीती बाहर जाकर देखती है तो सब्जी वाला मूली बेच रहा था सब्जी वाले भाया मूली क्यासे दिये? साट रुपए किलो मेडम इतना महेंगा? बहन जी सीजन का नया मूली है अभी अभी बाजार में आया है महेंगा तो होगा ही भया 50 रुपे किलो लगा दो नहीं हो पाएगा बहन जी इतनी तो हमारी खरीद भी नहीं है सबसी वाला जाने लगता है अधिती जित करने लगती है मा आपने कहा था कि धन के बॉजब में आप मूली के पराठे बना कर दोगी आपने मूली क्यों नहीं खरीदी प्रीथी को मूली खरीदनी पड़ती है वो सबसी वाले को रोकती है भाईया ज़र अरुको एक किलो मूली देते जाओ येलो बैंजी सबसी वाला एक किलो मूली प्रीथी को देता है येलो आपके साथ रुपे मूली देखकर अदिती बहुत खुश हो जाती है उस राट डिनर में प्रीथी मूली के पराठे बनाती है अदिती ने चार मूली के पराठे खा लिए मा मुझे एक और पराठा चाहिए अधिती बेटा तुने चार पराठे पहले ही खा लिये जरा आपने वजन की ओर भी देख कितना जादा है इतने पराठे खाईगी तो और मोटी हो जाएगी ठीक है मा अभी मत दो लेकिन कल सुबह नाश्टे में मुझे मूली के पराठे ही चाहिए मैं तभी स्कूल जाओंगी ठीक है अधिती कल सुबह तुझे मूली के पराठे ही दोंगी दूसरे दिन भी प्रिती अधिती को नाश्टे में मूली के पराठे बना कर देती है अधिती नाश्टे में भी मूली के चार पराठे खा जाती है अधिती तुने रात में भी मूली के चार पराठे खाये थी और अभी नाश्टे में भी बेटा इतना जादा खाएगी तो और मोटी हो जाएगी मा मैं मूली के पराठे देखकर खुद को नहीं रोप सकती बहुत गंदी गैस छोड़ दी मूली के पराठे खाने के कारण उसके गैस से बहुत गंदी बद्बु आ रही थी क्लास के सभी बच्चे अपने अपनी नाग बंद करके क्लासरूम छोड़कर बाहर आ गए ख्लास में हंगामा बच गया अधिती ये सब क्या है? क्या तुम स्कूल आने से पहले फ्रेश नहीं होती? होती हो ना मैडम वो क्या है कि कल रात मैंने मूली के पराठे खाये थे और आज सुबह भी मूली के पराठे खाये क्या कल रात भी और आसुब अभी हाँ मुझे मूली के पराठे बहुत पसंद है लेकिन तुम्हारी पसंद का नुकसान हम सब को भरना पड़ रहा है लेकिन अदिती को इन सब से कोई फर्क नहीं पड़ा वो तो अभी मूली के पराठे खाने पर उतना ही जोर देती घरा कर उसने अपनी मा से कहा मा मूली खत्म हो गई क्या? हाँ खत्म हो गई, सब के पराठे बनवा कर तुने खा लिए अधिती के पिता जी वहीं सोफे पर बैठे थे और अपने लैपटॉप पर आफिस का काम कर रहे थे उन्होंने अधिती से कहा क्या बात है अधिती तुम्हें मूली के पराठे खाने हैं क्या हाँ पापा ठीक है मैं अभी ओनलाइन ओडर कर देता हूँ दस मिनट में मूली आ जाएगी शेकर इसने कल ही तो मूली के पराठे खाए हैं और आज सुबह नाश्टे में भी मूली खा कर स्कूल गई थी आप भी ना इसकी हर जिद मान लेते हैं रोज रोज मूली के पराठे कौन खाता है खाने दो ना परिती पैसे भी गर्मियों के मौसम में मूली कहां मिलती है सिर्फ थंड की ही तो बात है थोड़ी देर में घर की घंटी बजचती है और डिलेबरी बॉय मूली देने आता है अदिती खुशी-खुशी मूली रिसीव करती है और किचिन में प्रिती को ला कर देती है मा ये लो मूली, आज रात में मूली के पराठे बनाना प्रिती ने अपने मन में कहा उफ, ये मूली तो मुसीबत बन गई प्रिती ने ना चाहते हुए भी डिनर में मूली के पराठे बनाए और अदिती ने जम कर मूली के पराठे खाए अब तो अधिती रोज रोज प्रीती से मूली के पराठे बनाने के लिए कहती प्रीती अधिती के लिए मूली के पराठे रोज बना दिया करो अधिती को अब रोज मूली के पराठे खाने के लिए मिलती जिसे खाखा कर वो और जादा मोटी हो गई थी और स्कूल में रोज गंदी गैस छोड़ती थी स्कूल के बच्ची और टीचर सभी उसकी सादत से परिशान हो गए थे इसी तरह नवंबर का महीना बीट कया और दिसंबर भी आ गया अब तो ठंड और बढ़ गई थी ऐसे में अदिती का मुले के पराठे खाना और भी बढ़ गया कृती मुली के पराठे बना कर और रोज रोज खाकर परिशान हो चुकी थी एक बार की बात है अदिती के स्कूल में वार्षिक समारो होने वाला था अदिती ने घर आकर शेकर को ये बात बताई पिता जी स्कूल में वार्शिक समारो होने वाला है, जिसमें सभी बच्चे भाग लेंगे, मैं भी एक डांस प्रोग्राम में भाग लोगी. हाँ अदिती बेटा तुम वार्शिक कारिक्रम में जरूर भाग लेना रोज डान्स की प्रैक्टिस करोगी तो शायद तुम्हारा मोटापा भी थोड़ा कम हो जाएगा लेकिन शेखर ने जैसा सोचा था वैसा नहीं हुआ अदिती ने वार्शिक कारिक्रम में भाग तो ले लिया लेकिन डान्स की प्रैक्टिस करने के बाद उसे और ज़ादा भूख लग जाती और वो पहले से भी ज़ादा खाना खाने लगी अब वो पहले से ज़ादा मूली के पराठे खाती ओहो मैं तो मूली खरीद खरीद कर ठक गई हूँ, कहीं देश में मूली का अकाल ना पड़ जाए ऐसा बड़ बड़ाते हुवे प्रीती सबजी वाले को रोकती है सबजी वाले भाया, रुकना जरा अरे ये सब छोड़ो, मुझे एक किलो मूली दे दो रोज-रोज मूली के पराठे खाती हो बहन जी, कभी कोई और सबजी भी खा कर देखो ठंड का मौसम है, इतनी सारी हरी पत्तेदार सबजिया है, सब अभी खेच से तोड़ कर लाया हूँ प्रीती ठंडी सास भरते उवे कहती है, हमारे घर में तो सिर्फ मूली के पराठे इखाये जाते हैं, आप मुझे मूली दे दो फिर एक किलो मूली में क्या होगा, आप दो किलो मूली ले लो, क्योंकि कल मैं सबजी लेकर नहीं आऊंगा सबसी वाला प्रीती को दो किलो मूली दे देता है, प्रीती मूली के पराठे बनाती है, इधर अधिती का वार्शिक कारिक्रम नस्दीक आ गया था मा, कल हमारे स्कूल में वार्षिक कारिक्रम है, आपको और पापा को स्कूल आना है, ये रहा पास, ठीक 11 बजे आप दोनों स्कूल आ जाना ठीक है अदिती बेटा, मैं और तेरे पापा स्कूल आ जाएगे मा, कल नाष्टे में मूली के पराठे बना देना, और मुझे लंच में भी चार मूली के पराठे दे देना, ठीक है दूसरे दिन अदिती नाष्टे में चार मूली के पराठे खा लेती है, और लंच में भी चार मूली के पराठे ले कर जाती है 11 बजने से पहले कारिकरम खत्मोंने में पता नहीं कितना वक्त लग जाएगा मैं लँच अभी कर लेती हूँ और अधिती ने लँच में मिले मूली के पराठे खा लिये अदिती को इस बात का अंदाजा नहीं था कि इतना जादा मूली के पराठे खाना उसके लिए कितना मुश्किल हो जाएगा जब 11 बजे एक कारिक्रम शुरू हुआ तब अदिती अपने क्लास के बच्चों के साथ एक डांस परफॉर्म कर रहे थी लेकिन उसी बीच मूली के पराठों ने अपना असर दिखाना शुरू किया और अदिती गैस छोड़ने लगी गैस की बद्बू इतनी गंदी थी कि स्टेच पर नाच रहे दूसरे बच्चे स्टेच छोड़कर भागने लगे सारे बच्चे स्टेच छोड़कर भाग गए और अदिती अकेली रह गई इस तरह उसका डांस शोप पूरा नहीं हो पाया कारिक्रम में मौजूद स्कूल के प्रिंसिपल, टीचर, स्कूली बच्चों के अभिभावक भी गैस की इतगंदी बद्बू से अपने अपनी खुर्सी छोड़कर भाग गए सब ही एक दूसरे के साथ कानफुसी कर रहे थे कारिक्रम में आए अदिती के माधा-पिता को काफी शर्विंद की महसूस हुए अदिती रोते हुए उनके पास आए मा, देखो ना, सभी लोग कारिक्रम चोड़कर भाग गए और सब मेरे बारे में पूछ रहे है अदिती बेटा, मैंने तो तुम्हें पहले ही कहा था कि इतना जादा मूली के पराठे खाना ठीक नहीं है ये सब उसी का नतीचा है मूली के पराठे खाखा कर तुम और भी मोटी हो गई हो और आज तो जो हुआ तुमने देखी लिया सारी ममी, मैं आज के बाद मूली के पराठे नहीं काऊगी चलो, देर आए लेकिन दुरस्त आए